केंदरे वित्यमंत्री निर्मला सीता रमण ने 23 जुलाई को वित्य वर्ष 2024 का केंदरे बजट पेश किया इस बजट में स्वास्ते और स्वास्ते से जुड़े सेक्टर को लेकर भी कुछ घोशनाएं की गई है वित्यमंत्री ने बजट पेश करते हुए कहा है कि कैंसर के इलाज में इस्तमाल होने वाली तीन एहम दवाओं पर कस्टम ड्यूटी जीरो की जाएगी सरकार के इस कदम से कैंसर के इलाज में मरीजों को बड़ी छूट मिलेगी इसके इलावा कैंसर के इलाज में इस्तमाल होने वाली दवाएं और मैडिकल उपकरण भी कम दाम पर मिल पाएंगे कैंसर के इलाज में इस्तमाल होने वाली तीन दवाएं भारत में आयातित होने के बाद महंगे दामों पर मिलती थी इस पर कस्टम ड्यूटी जीरो होने के बाद इनके दामों में काफी कमी आएगी इसके इलावा कैंसर के ट्रिट्मेंट में इस्तमाल की जाने वाली कुछ मशीनों के दाम सस्ते करने की भी घोशना की गई है सरकार ने बजट में medical research को बढ़ावा देने के लिए अलग से fund देने की बाद कही है इस साल के बजट में सरकार ने 9 प्रात्मिकताओं के बारे में बाद की लेकिन इसमें health care sector शामिल नहीं है हालकि सरकार के तरफ से कहा गया है कि फार्मा सेक्टर को बूस्ट करने के लिए भी सरकार अलग से फंड आबंधित करेगी अब देखना ये होगा कि सरकार के इस कदम से आम जनता को कितनी राहत मिलने वाली है बजट से पहले ये उमीद लगाई जा रही थी कि सरकार इस साल के बजट में आईश्मान भारत योजना को लेकर बड़ा फैसला ले सकती है लोकों का अनुमान धा कि सरकार आईश्मान कार्ड के लिमिट को बढ़ा सकती है लेकिन आईश्मान योजना और आईश्मान कार्ड को लेकर सरकार ने कोई नया कदम नहीं उठाया आंकडों पर गौर करें तो ये कहा जा सकता है कि साल 2024-25 के यूनियन बजट में सरकार ने हेल्थ सेक्टर को लेकर उदार सीन्ता दिखाई है स्वास्तिक शेत्र की जरूतों के हिसाब से बजट में इसके उची तिस्थान नहीं मिला है साल 2017 की नाशनल हेल्थ पॉलिसी के साल 2024-25 तक हेल्थ सेक्टर पर GDP का 2.5 प्रतिशत खर्च करतने के टार्गेट सेट किये गए है इस तार्गेट के मुताबिक देश का हेल्थ बजट इस साल 3.3 लाक करोड रुपए होना चाहिए था लेकिन इस साल बजट में सिर्फ इकार्ण में 1000 करोड रुपए ही हेल्थ सेक्टर को आबंडीद किये गए ये हेल्थ सेक्टर की जरूरत का सिर्फ 27 प्रतिशत ही है